कैसे हो आप सब मेरे को एक बात आप सब के साथ शेयर करनी थी कि सब मुझसे evidence और proof मांग रहे हैं कि क्या proof है कि आपको threatening type के जो धमकिया आई थी तो ना पते क्या मैं आपको बताती हूँ पूरी बात क्या हुई थी मेरे साथ कि मेरे पास मैं अभी यहाँ पे screenshot भी लगा दूँगी आपको ताकि पता चल जाए कि पूरी बात हुई किया थी कहां से शुरुआत हुई है इंची जो कि तो हुआ क्या था कि मैंने अभी कुछ जन पहले वेट लोज जर्नी शुरू करी थी ठीक है तो वेट लोज मैं पतली होने के लिए मतलब काम कर भी थी तो मेरे पास ना एक परसन है जो कि मैं अभी कदी खा दूंगी आपको और आप मेंसे भी कहीं ने उन उसका देखा होगा नाम बगरा तो उन्होंने ना मेरे प उसके अलावा उस बंदे ने अपना नंबर छोड़ दिया थीक है उसमें अपने अकाउंट में तो क्या हुआ कि मेरे जो फैंस है ना वो भी और हेटर्स भी दोनों ही मेरे उपर पूरी कड़ी नजर रखते हैं मेरी एक्टिविटीज पे मैं क्या बोलती हूं क्या करती हू ले लिया और फिर वो स्क्रिंशोट मेरे तक बिजवाया गया ठीक है और वो जो फोन नंबर था ना महां पर ना कॉंटेक्ट्स भी करके कोशिश की गई कि कॉंटेक्स करते हैं क्यों बंदा क्या है क्या नी तो उस बंदे ने सिधा ये बोला गया जब पूछा ना कि आप क प्रफेज देखना फेसबुक पेज वो ऐसे इस तरीके से तो उस बंदे को आप पहले तो ये बताओ कि उस बंदे को चीजे पता थी और उसने पहले मेरे को ये मैसेज भी किये कि फेस्बुक और वट्सैप पे इंस्टाग्राम पे मैं क्या क्या करता हूं मतलब ये सब होन प्राइवेट कर लिया हाथ हो हाथ मतलब बंदा डर गया और उसका नंबर ना काफी हद तक कई लोगों के पास जा चुका है सर्कुलेट हो चुका है क्योंकि उस बंदे ने वह नंबर ना छोड़ दिया था उसके अंदर ठीक है तो मुझे तो पूरा पूरा शक है उस पास एक बंदे का मैसेज आये थे कोमेंट कही आये लगातार बोलते कहां पर यह मैं निकला हुआ हूँ कहां पर यह तो अफटा फटा फटा एड्रेस बता मैंने का आप मेरे को जानते हो मैंने एसे पूछा तो मेरे को रिप्लाई आया कि जान पे चान तो हो जएगी अगर तुने निए बताया ना एडरस तो मैं बताऊंगा तिरको जल्दी बता अपना इस तरीके से तो मैंने फिर उसको बंदे को रिप्लाई नहीं दिया फिर उसका मेरे पास मेल पे भी मेसेज आया था मैं शाय डूंडूंगी मुझे मिल जाएगा कहां पो पहुची है बता कहा पर अभी तु कहां खड़ी है इस तरीके से धंकियों वाले यह दूसरी बार यह चीजी हुई थी इसके अलावा भी मेरे पास कहीं बार आई है मैसेजिस धंकियों वाले जो होते नहीं है कि बाहर निकल तुझे मैं बताऊंगा तू निकल के देखी हो देख तेरा तो क्या ह इस तरीके के मैसेजिस मेरे पास आ रहे थे और मुझे अभी तो मैंने सिर्फ फेस्बुक चेक किया था मैं इस्टाग्राम पर अभी तक मैं गई न्यू देखने के लिए कहीं हो सकता हूँ कि इस तरीके की चीज़े अक्टिविटीज हुई हो तो यह तो थे देखो मैंने और मैं साथ की साथ आपको दिखा भी दी है स्क्रीन शॉट और आप मेंसे भी कई ने देखे हैं और और वी क्योंकि मैं कॉमें इस तरीके की चीज़े हुई हैं पिछले कुछ दिनों में कुछ टाइम में और यह जो पराना पेज नहीं था बिस बाइस दिन में ही बना था म और जो मुझे पिल्जाम लगा रहे हैं कि हाँ यह पेज मैंने खुदी बना दिया होगा खुदी में को यह बता हूं में कहली चीज क्या मेरे पास इतना टाइम है कि मैं जो बंदी अपना फेस्बूक और इंस्टा लोगी नहीं करती मैं पहले बता हम लोगों की सोच देख कि अपना ही यूट्यूब चैनल से वह वीडियो को डाउनलोड कैसे करते हैं मुझे नहीं आता ठीक है एक सेगिंड हां तो मुझे उतनी एडिटिंग नहीं आती है और इतना में मेरे पस एक वाफ तो मैं अगर मैं पेज बनाती फेस्बूक पे तो क्या मैं आप सब को बता कि इस लड़की इस लेवल तक गिर सकती है इस लेवल तक सोच के देखो लोगों की जो सोच है न मेरे को बोल रहे है कि इस लेवल तक गिर जाएगी कि हां ये लड़की अपना खुदी पेज बनाएगी उसमें गंदी गंदी वीडियो अपलोड करेगी और उसके बाद वह पुलिस में चली जाएगी फिर एफाई आर भी कटवा देगी फिर अपना इतना ताइम मतला किसी बंदे के पास होगा कि उसके बाद दूसा कोट में साइबर में चली जाएगी और उसके बाद मेरे ब्लेम करेंगे कि हां इस लड़की ने कंप्लीट एक्शन नी लिया एक् चोटा बच्चा भी है मेरे को बाहर निकला भी पढ़ता है और मैं यह चीज सोच कि एक बंदा एक बार तो यह चल सोच ही लेता है कि चलो अगर किसी बंदे ने मेरी उस वीडियो को देख के वो चीज़ अपनी साइड से डिलीट कर दी यह सोच कि वो डर के होगा बंदा कि जाँ वो चीज़ के भी हाब उसने वो चीज़े कर दी ठीक है तो उस चीज़ को अगर आगे मिर को मतलब भी कहरें कि हाँ इसी नहीं बिल्डप किया है यह जूटी और दूसरी चीज़ मेरे को कहते है न कि लोग कहरें कि न हाँ यह कोम्यूटी से भी पोस्ट ढालती है और अपने आप डिलीट कर देती है तो बस मैं इतना बोलूँ कि मैं करती हूँ डिलीट इसलिए करती हूँ क्योंकि मैं आपनी कम्यूटी में क्या होता है कर मैं किसी की भी पोस्ट शेयर करती हूँ न कम्यूटी में चैनल भी प्रोमोट करती हूँ तो बारा घंटे के लिए अब तक जो क्राउट होता है उसको चला जाता है वहाँ पर ठीक है लेकिन वह चीज मैं हमेशा के लिए नहीं रखती हूं ठीक है उस चीज में मैं मैं आप में पर बोलती हूं कि आप समझ चाहिए उस चीज को कि अगर किसी का जो चैनल है आप उसको अपनी कम्यूनिटी पर डाल रहे हो तो आप हमेशा के लिए वहाँ पर नहीं डाल सकते विए मैं मेरे पापाजी का भी नहीं डालती हूं क्योंकि ना अगर उनके चैनल पर कुछ गलत एक्टिविटीज होंगी तो वह आपके चैनल पर भ क्योंकि मुझे पता होंगे कुछ अइसी चीजे क्योंकर बहुत सै बहुत में करूंगे लिए ईमील करो क्योंकि फिर भी थोड़ी द्यान देंती हूं इंस्टा पर लोगिन में कम करते हूँ तो आप मुझे अक हमसे to fuck czy here ताकि मैं उस चीज पर पहुंच सकूँ और साथ में आप समझ रहे हो ना वो चीज दीरे-दीरे ही समझ आएगी पता चलेगी मैं भी कर रही हूं मुझे और भी कमेंट आया था जिन्होंने मुझे बोला था कि एक बहुत बड़ी साधिश चल रही है आपका चैनल है करने के लिए और जैसी यह मैसेज पढ़ो आप यह मैसेज डिलीट कर दे ना यहां से कमेंट सेक्शन से प्लीज मैडम प्लीज आप से रिक्वेस्ट है कु मुझे इस चीज का भी है तो मैं भी इस चीज से कंसल्ट कर रही हूं अभी ताकि मैं अपने चैनल को थोड़ा हूर सिक्योर बना सकूं क्योंकि बहुत सी गलत एक्टिविटीज मेरे अगेंस्ट पोलिटिक्स हो रही है इन चीजों को आप प्लीज समझे और ना लो क्या कर तोड मरोड़ के आपके सामने पेश कर देते हैं तो प्लीज अफवाहों से बचिये मैं आपको यह कहती हूं किसी की मत सुनिये अगर आपको नीधी के बारे में जानना है तो नीधी की दुनिया नम का मेरा चैनल है मेरे चैनल को विजट कीजिए मेरे चैनल के पास आईए ठीक है ना आपको अगर मेरे बारे में जानना है तो ठीक है ना सिर्फ मैं यह अपने बारे में आपको अच्छे से बता सकती हूं और कोई नहीं बता सकता हूं तो चलिए अपना ध्यान रखिए मुझे सारी बात आपको सामने शेयर करनी थी और नहा के आई थी आज इतनी जादा कर्मी है ना इतनी जादा चिप चिप वाला महोल मोसम सा हो रख है और मैंने पता है दो दिन ना में बाहर गई हूँ और ऐसा हो गया मतलब बाल भी नहीं बाये मैं अबना हाई हूँ जाके अब मैंने अपने कपड़े बदले मतलब इतनी जादा मतलब लैवल हो गया और मेरे को पता है एक चीज़ और बतारी थी मेरे को अबना मेरे उपर वीडियो बनने लगई है मेरे को कह रहे है कि इसने वेट लोस चैलेंज शुरू किया था वो अभी शुरू किया था अभी इसने अब पूरा नहीं किया ये नहीं किया मतलब ना ये भी मेरे साल मतलब आप कुछ सोचे यार जिस लड़की की लाइफ में जो पुलिस के F.I.R.K. स्टेशनों के धक्के खा रही होगी वो उसके दिमाग से कहां वेट लोस कहां ही चीजे चल रही होगी मेरी लाइफ की सिच्वेशन तो देखो यार मैं कर रही हूं दीरे दीरे अरे यार बस मैं क्या बोलूँ प्लीज सिर में दर्द हो गया यार बहुत मेरा बड़ा मन धागी मैं सोचे थी आज रात को लाई वाजू बट नहीं यार फिर बदलाव अभी नहीं